नमस्कार, आप सभी जुड़ चुके हैं BSc से। तो आज के इस लेक्चर में मैं BSc में पास होने के लिए, bsc maths में पास होने के लिए कौन-कौन से सब्जेक्ट और कितनी यूनिट करें और कौन-कौन से चैप्टर करें उसके बारे में वीडियो है। हालांकि ये वीडियो मैंने बना दिया था पहले, एक बार बना चुका हूँ, और फिर भी अब कई बच्चों के डाउट आ रहे हैं तो मैं वापस ये बताना चाहता। अब ये जो प्रिंट निकाला है वो हमारे वीडियो से ही निकाला हुआ है। तो इसमें मैं प्रॉपर महाराजा गंगा सिंह विश्वविद्यालय की बीकानेर की बात कर रहा हूँ, बाकी और भी पढ़ सकते हो। तो BSc पार्ट फर्स्ट ईयर में मैथ में तीन पेपर होते हैं, उसी प्रकार से सेकंड ईयर थर्ड ईयर में होते हैं। तो तीन पेपर में अब हम कौन सी कौन सी यूनिट करें कम से कम कि हम पास हो जाएं, ठीक है, और उन यूनिटों में कौन कौन से चैप्टर हैं, इन सभी की वीडियोस बनाई हुई है, लेकिन फिर भी मैं एक बार वापस बना रहा हूँ तो दोबारा समझने के लिए देख सकते हो आप लोग। तो सबसे पहले देखिए BSc पार्ट फर्स्ट ईयर में पेपर वन है। पेपर वन में हमें सिर्फ अगर सिर्फ पास होना है तो हमें मैट्रिक्स बुक की दो यूनिटें करनी है, पहली यूनिट दूसरी यूनिट। पेपर सेकंड में अवकलन गणित की बुक है, उसकी तीन यूनिट करनी है, पहली दूसरी तीसरी। पेपर थर्ड की सदिश कलन बुक की दो यूनिट करनी है। तो ये हो गई तीन और दो पाँच, दो सात यूनिट हो गई, इसमें होगी सात यूनिट। तो सात यूनिट अगर हम करेंगे तो हम ओवरऑल मैथ में पास हो सकते हैं। ईयरली एग्जाम की बात कर रहा हूँ, सेमेस्टर की नहीं कर रहा हूँ। उसी प्रकार से BSc 2nd ईयर में देखिए, अब मैं आगे इनके इस यूनिट में कौन कौन से चैप्टर आते हैं उसी, उसके बारे में भी बताऊंगा। BSc पार्ट सेकेंड ईयर में पेपर फर्स्ट में उच्चतर कलन वाली बुक है, वो हमें करनी है, उसकी हमें पहली दूसरी तीसरी तीन यूनिट करनी है। और जो पेपर सेकंड है वो यूट्यूब चैनल पर अभी आप जो देख रहे हैं वहाँ पे पूरा करवाया हुआ है लगभग। तो पेपर सेकंड में आप लोग दो यूनिट कर सकते हो, ठीक है, पेपर सेकंड में दो यूनिट कर सकते हो। कुल अपने को सात का टारगेट रखना है कि हम सात कौन कौन सी करें। अगर ये हमने तीन कर ली तो इसमें अपन दो कर सकते हैं और इसमें अपन दो कर सकते हैं, ठीक है। और अगर इसमें अपन ने तीन और दो पाँच पूरी कर ली तो इसमें हम एक एक यूनिट भी कर सकते हैं, लेकिन शर्त ये होगी कि पाँचों के पाँचों यूनिट आनी चाहिए, ये सात जो यूनिट करे वो प्रॉपर आनी चाहिए। तो पेपर सेकंड में अवकलन समीकरण बुक लगती है, उसमें पहली दूसरी तीसरी तीन यूनिट है, उसमें से आप लोग तीनों यूनिट कर लेना मेरे हिसाब से, क्योंकि ये सबसे इजी बुक है पेपर सेकंड की, BSc पार्ट सेकंड ईयर की। अब पेपर थर्ड में देखिए स्थिति विज्ञान की बुक लगती है, हालांकि ये chapters है वो यूट्यूब पे नहीं डाले हुए हैं, यानी यूट्यूब पे नहीं पढ़ाए हुए हैं, लेकिन इनके Notes है वो अपलोड किए हुए हैं, टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगे आप लोगों को Notes, वहाँ से डाउनलोड करके पढ़ सकते हो आप लोग। तो पेपर थर्ड में आप यूनिट फर्स्ट और सेकंड कर सकते हो। और गति विज्ञान अगर और चाहो, अगर आपको ये बुक इजी लगती है तो इसमें यूनिट नंबर चार कर लेना।
अगर ये बुक इजी लगती है तो ये पूरी तीन यूनिट कर लेना। और आंशिक अवकलन भी सेम इसी प्रकार से है तो इसकी भी दो पूरी पाँच हो जाएगी। इस प्रकार से करना है, टोटल सात करनी है अपने को। अब आगे चलते हैं BSc पार्ट थर्ड ईयर में। पेपर वन में वलय सिद्धांत में दो यूनिट करनी है और रैखिक बीजावली की एक पाँच यूनिट कर लेना, ठीक है। तो ये तीन यूनिट इसमें हो गई। और पेपर सेकंड में सम्मिश्र विश्लेषण वाली बुक लगती है, उसमें यूनिट नंबर चार और पाँच कर लेना, दो ये होगी पाँच। अब बची हमें दो यूनिट और करनी है, तो दो यूनिट अगर आपको पेपर नंबर थर्ड इजी लगता है तो पाँच यूनिट इसकी कर लो या इसमें से दो यूनिट कर लो। अगर इसमें से तीन करो तो इसमें से तीन कर लो छः और एक यूनिट इसमें से कर लो सात। एवरेज अपने को सात यूनिट कंप्लीट आनी चाहिए तभी पास हो गए BSc पार्ट फर्स्ट ईयर में, सेकंड ईयर में, थर्ड ईयर में। प्रत्येक में सात यूनिट तैयार होनी चाहिए, तीनों पेपरों को मिला के सात यूनिट तैयार होनी चाहिए, क्योंकि हमारे टोटल यूनिट कितनी होती है, पेपर फर्स्ट में पाँच यूनिट होती है, सेकंड में पाँच और थर्ड में पाँच, पंद्रह होती है। पंद्रह में से कम से कम सात यूनिट होनी चाहिए प्रॉपर, तभी पास होने की आशंका है। अब आगे मैं इन सभी यूनिट्स जो मैंने बताई है इनमें चैप्टर कौन कौन से लगते हैं वो मैं बता रहा हूँ। तो chapters के भी वीडियो बनाई हुई है, उसी से मैंने ये स्क्रीनशॉट लेके, स्क्रीनशॉट वापस लेके और फिर मैंने वीडियो बनाई है। अगर आपको क्लियर नहीं दिख रहा होगा तो मैं बोल ही रहा हूँ वैसे तो दिख जाएगा, ठीक है। तो देखिए BSc पार्ट फर्स्ट में पेपर फर्स्ट में मैट्रिसेस बुक में यूनिट नंबर फर्स्ट है, उसमें चैप्टर कौन कौन से है। यूनिट नंबर फर्स्ट में पहला है समीकरण सिद्धांत, दूसरा चैप्टर है त्रिघात एवं चतुर्घात समीकरण के हल, ये बनाते हैं यूनिट नंबर एक। यूनिट नंबर दो बनाते हैं मैट्रिसेस चैप्टर, दूसरा चैप्टर है मैट्रिक्स के प्रतिलोम एवं जाति, तीसरा है रैखिक समीकरण, चौथा आइगन मान तथा आइगन सदिश। पेपर नंबर सेकंड में अपने बुक करने करेंगे अवकलन अवकलन गणित की, अवकलन गणित की करेंगे। तो उसमें पहली यूनिट में चैप्टर लगता है पदिक समीकरण एवं चाप की लंबाई के अवकलज, आंशिक अवकलन, जेकोबियन, ये तीन है। दूसरी यूनिट में विचित्र बिंदु, वक्र अनुरेखण, उच्चिष्ट और निम्निष्ट। तीसरी यूनिट में अनंत स्पर्शी वक्रता, अनुवालोप एवं केंद्रज, ये तीन यूनिट करनी है। और पेपर नंबर जो थर्ड है उसमें हमें करनी है सदिश कलन वाली बुक, तो उसकी पहली यूनिट है उसमें चैप्टर लग रहा है सदिशों का अवकलन और अवकल संकारक। दूसरी यूनिट में है सदिशों का समाकलन और समाकल प्रमेय, ये चार चैप्टर है। अब BSc पार्ट सेकंड ईयर की बात करते हैं, उसमें पेपर फर्स्ट में बुक करनी है हमें उच्चतर कलन की, उत्तर कलन में तीन यूनिट करनी थी, तीन यूनिट। तो पहली यूनिट के चैप्टर है सीमा और सांतत्य दो, दूसरी यूनिट के चैप्टर अवकलनीयता और मध्यमान प्रमेय, और तीसरी यूनिट के है रीमान समाकलन, उच्चतर कलन हो गई। पेपर सेकंड है, उसमें आप लोग अवकल समीकरण और आंशिक अवकल समीकरण, मैंने कहा था इजी पेपर सेकंड है BSc पार्ट सेकंड ईयर का, इसमें पेपर सेकंड सबसे इजी पड़ता है, तो इसकी आप लोग सबसे पहले पाँच यूनिट कर सकते हो अगर समझ आती है तो, नहीं तो अपने हिसाब से पेपर थर्ड सबसे हार्ड पड़ता है इसका, देख लेना। यूनिट फर्स्ट है, उसमें चैप्टर आएगा प्रस्तावना, प्रथम कोटि एवं प्रथम घात के अवकल समीकरण और प्रथम कोटि एवं उच्च घात के अवकल समीकरण। यूनिट नंबर सेकंड में हमारा चैप्टर आएगा linear differential equation of constant coefficient, simultaneous linear differential equation, total differential equation. Unit number third में linear differential equation of second order series solution दो है। यूनिट नंबर फोर्थ में linear partial differential equation of first order, second में non linear partial differential equation of first order. Unit number fifth में linear partial differential equation with constant coefficient और एक चैप्टर है second order partial differential equation. तो ये सभी है पेपर नंबर सेकंड के। पेपर नंबर थर्ड में स्थिति विज्ञान की बुक में हमें दो यूनिट करनी थी, तो पहली यूनिट का चैप्टर है analytical condition of equilibrium of coplanar forces, friction, common catenary और वर्चुअल वर्क, चार चैप्टर है पहली यूनिट में। दूसरी यूनिट में तीन chapter, forces in three dimension, stable and unstable equilibrium, centre of gravity. Unit number fourth में मोशन ऑफ इलास्टिक स्ट्रिंग्स और एक है पांचवा chapter constrained motion on plane curves, ये गति विज्ञान की बुक में से चौथी यूनिट है। तो सेकेंड ईयर की बात होगी। अब थर्ड थर्ड ईयर में देखिए, थर्ड ईयर की पहली यूनिट पहले पेपर में वलय सिद्धांत की बुक में मैंने प्रायिकता दी है कि ये इजी पड़ती है। तो वलय सिद्धांत की दो यूनिट देख लो कौन सी। यूनिट नंबर फर्स्ट है रिंग और सब ring and field of quotient, दो चैप्टर है। दूसरी यूनिट है ideal and question quotient ring, Euclidean ring और पॉलिनोमियल रिंग, ये तीन चैप्टर है दूसरी यूनिट में। और एक पांच यूनिट है वो eigen value and eigen vector और डायगोनलाइजेशन ऑफ मैट्रिसेस की है। ये तीन यूनिट मैंने प्रायिकता दी है, सबसे इजी पड़ती है। और पेपर नंबर सेकंड है सम्मिश्र विश्लेषण बुक, उसमें यूनिट नंबर चौथी और पांचवी को मैंने बताया, अगर करना चाहो तो ये कर लो। और यूनिट नंबर चौथी का चैप्टर है complex number sets of sets in complex plane और complex function limit and continuity और complex differentiation exercise fourth A तक।
ये हो गई यूनिट चौथी। यूनिट पांचवी है इसकी कॉम्प्लेक्स डिफरेंशिएशन एक्सरसाइज नंबर फोर्थ के बाद और एक कन्फॉर्मल मैपिंग, ये दो चैप्टर है इसमें यूनिट नंबर पाँच में। अब BSc 3rd ईयर में सबसे इजी पेपर लगता है हमारे पेपर नंबर थर्ड, मैथ में सबसे इजी थर्ड पेपर है। तो थर्ड पेपर की इसमें हम लीड बना सकते हैं। लीड इसमें दोनों बुक है, संख्यात्मक विश्लेषण और इष्टतमकारी प्रविधियाँ। तो दोनों बुक इजी है, लेकिन हमारे यूट्यूब चैनल पे संख्यात्मक विश्लेषण है न्यूमेरिकल एनालिसिस के कुछ वीडियोस अपलोड किए हुए हैं, बाकी और नोट्स आपको संख्यात्मक विश्लेषण के पूरे मिल जाएंगे। तो संख्यात्मक विश्लेषण बुक को मैंने प्राथमिकता दी है इसमें, और इसकी आप लोग तीन यूनिट कर सकते हो। तीन यूनिट में कुल सात चैप्टर है। पहली यूनिट में the calculus of finite differences और इंटरपोलेशन विद इक्वल इंटरवल्स है। दूसरी यूनिट में तीन चैप्टर है, इंटरपोलेशन विद अनइक्वल इंटरवल और सेंट्रल डिफरेंशियल इंटरपोलेशन फार्मूला और inverse interpolation. Unit number third में दो चैप्टर है, न्यूमेरिकल डिफरेंशिएशन और न्यूमेरिकल इंटीग्रेशन। ये जो सात चैप्टर है इनमें इनमें सभी में एक एक फार्मूला है, लगभग एक या दो फॉर्मूले हैं। तो सात चैप्टरों के सात ही फॉर्मूले हैं, ज़्यादा से ज़्यादा दस फॉर्मूले हो जाएंगे। दस फॉर्मूलों को याद करोगे तो एक चैप्टर क्लियर, मतलब दस फॉर्मूले याद कर लिए यानी एक फॉर्मूले पे एक चैप्टर है, या किसी में कोई में दो फॉर्मूले आ जाएंगे, इससे ज़्यादा नहीं है। यह है पेपर थर्ड। तो इस प्रकार से easy chapters बता दिए मैंने। अब इससे ज़्यादा और इजी कुछ नहीं होगा, यानी कुल सात यूनिट करनी पड़ेगी आपको पंद्रह यूनिट में से, और सात यूनिट में से मैंने इजी इजी है वो यूनिट है बता दी और चैप्टर बता दिए। और इसी प्रकार की वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, और कोई डाउट हो तो कमेंट कीजिए, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई करने का प्रयास करूंगा। धन्यवाद।